आखिर तेजस्वी यादव को कुशवाहा-यादव भाई भाई क्यों कहना पड़ा? जी हाँ, मैं रोशन और आप देख रहे हैं Rauni Times. Rauni Times में आपका स्वागत है। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव कुशवाहा समाज से आने वाले शहीद नेता जगदेव प्रसाद को भारत रत्न देने की मांग की है। जी हाँ, पटना में 5 सितंबर गुरुवार को जगदेव प्रसाद के शहादत दिवस पर राजद की ओर से आयोजित एक कार्यक्रम के दौरान तेजस्वी ने कुशवाहा समाज को साधने की कोशिश की है और प्लस एक नारा भी दिया है, यादव कुशवाहा भाई भाई, अब हम लोग आपस में नहीं लड़ेंगे। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए नेता प्रतिपक्ष ने कहा, पिछले लोकसभा चुनाव में हम लोगों ने कुशवाहा समाज के लोगों को सबसे ज्यादा टिकट दिलवाने का काम किया था। आप सभी लोग विश्वास कर सकते हैं, आने वाले विधानसभा चुनाव में भी आप लोगों को सम्मान सहित प्रतिनिधित्व करने का मौका राष्ट्रीय जनता दल देगी। उन्होंने आगे कहा, जगदेव बाबू ने जो शहादत दी या कुर्बानी दी, उनका नारा बहुत चलता था कि पहली पीढ़ी के लोग मारे जाएंगे, दूसरी पीढ़ी के जेल जाएंगे और तीसरी पीढ़ी राज करेगी। अपने भाषण के दौरान तेजस्वी ने इशारों इशारों में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर जमकर निशाना साधा। इधर राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद ने आरक्षण के मुद्दे पर केंद्र सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने कहा, केंद्र सरकार जाति जनगणना आरक्षण को खत्म करना चाहती है। कोई माई का लाल नहीं है जो हमसे हमारा आरक्षण छीन सकता है। इस दौरान उन्होंने जगदेव प्रसाद, कर्पूरी ठाकुर, राम मनोहर लोहिया के योगदान को हमेशा याद रखने और सभी से एकजुट रहने की अपील की है। पहले जानते हैं कि शहीद जगदेव प्रसाद कौन है। आखिर जगदेव प्रसाद बिहार के एकमात्र नेता है जिन्हें शहीद कहा जाता है। समाजवादी विचारधारा के बड़े नेताओं में इनकी गिनती होती है। जगदेव प्रसाद का बिहार में इतना प्रभाव था कि तत्कालीन पीएम इंदिरा गांधी ने उन्हें दिल्ली बुलाया और साथ आने पर सीएम पद की ऑफर की थी। इस मुलाकात के बाद जगदेव प्रसाद बिहार पहुंचे और जेपी आंदोलन में शामिल हो गए। आंदोलन के दौरान 5 सितंबर 1974 को पुलिस की गोली से उनकी मौत हो गई। इस हत्याकांड की जांच को लेकर आयोग भी बना, लेकिन 50 साल बाद भी रिपोर्ट नहीं आई। तेजस्वी यादव ने आगे क्या कहा, लालू प्रसाद के राज में कोई पिछड़ा थाने चला जाता था तो उसको सम्मान दिया जाता था। अब कोई सुनने वाला नहीं है, क्योंकि यहाँ अफसरशाही हावी है। आम लोग मुखिया सरपंच की तो छोड़िए, मंत्री की भी कोई नहीं सुनती है। लोकतंत्र में जनता मालिक होती है, लेकिन यहाँ तो अफसरों का राज है। 5 से 6 अफसर बिहार में सरकार चला रहे हैं। कैसी भी परिस्थिति आई, लेकिन राष्ट्रीय जनता दल ने कभी समझौता नहीं किया। आज तक लालू प्रसाद ने आरएसएस भाजपा से कभी समझौता नहीं किया। हम लोगों ने जाति आधारित गणना कराने का काम किया। लगातार हम लोग की ये मांग रही। विधानसभा में मैंने प्रस्ताव रखा, केंद्र सरकार ने जाति आधारित गणना कराने से मना कर दिया। हमने वादा किया था 10 लाख सरकारी नौकरी देंगे। हम जब 17 महीने उप मुख्यमंत्री रहे तो 5 लाख सरकारी नौकरी दी, 3 लाख और नौकरी का इंतजाम किया। नीतीश कुमार कहते थे सैलरी कहाँ से लाएगा, बाप के घर से लाएगा। दूसरी तरफ देखिए, खुद प्रधानमंत्री का पैर पकड़ने का काम कर रहे हैं। तेजस्वी बोले, केंद्र बड़ी चालाकी से आरक्षण खत्म कर रही है। अपने संशोधन के दौरान तेजस्वी ने आरक्षण को लेकर केंद्र सरकार पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने आरोप लगाया कि केंद्र सरकार बड़ी चालाकी से आरक्षण खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं। लिटिल बहाली में इसे खत्म करने की कोशिश हुई है। हम लोगों ने आवाज़ उठाई तो भारत सरकार का ये कदम वापस लेना पड़ा। पिछली बार बापू सभागार में हमने कहा था आप एक कदम चलिएगा तो हम चार कदम आपकी तरफ चलेंगे। हम लोगों ने लोकसभा चुनाव में कुशवाहा समाज को पर्याप्त टिकट देने का काम किया। हम लोग सब देख रहे हैं कि कौन हम लोगों को आपस में झगड़ा लगवाने का काम कर रहा है, साजिशों का अंबार लगा रहा है। जगदेव बाबू के विचारों को लालू प्रसाद ने सबसे ज़्यादा बढ़ाया। कार्यक्रम की अध्यक्षता कर रहे पूर्व मंत्री आलोक मेहता ने भी जगदेव प्रसाद को भारत रत्न देने की मांग की है। उन्होंने कहा कि जगदेव बाबू के विचारों को लालू प्रसाद ने सबसे ज़्यादा बढ़ाया है। वहीं rjd सांसद अभय कुशवाहा ने कहा कि जगदेव बाबू की शहादत बेकार नहीं गई। जगदेव प्रसाद कुशवाहा जाति से आते थे और वंचित पक्ष में उन्होंने मुखर होकर आवाज उठाई। कुर्था में एक आंदोलन के क्रम में पुलिस की गोली से वो मारे गए थे। rjd उनकी पुण्यतिथि के बहाने कुशवाहा वोट बैंक को ताकतवर भी करना चाहती है। बता दें, कार्यक्रम की अध्यक्षता करने वाले पूर्व मंत्री आलोक मेहता कुशवाहा जाति से ही आते हैं। पटना में इस अवसर पर कई पोस्टर लगाया गया जिसमें कई कुशवाहा नेताओं की तस्वीर। बिहार में कुशवाहा जाति की आबादी चार फीसदी है। rjd सांसद अभय कुशवाहा लोकसभा में rjd के संसदीय दल को नेता बनाया गया है। rjd का मानना है कि देश संविधान rjd का मानना है कि देश में संविधान खतरे में है और आरक्षण को खत्म करने की साजिश केंद्र सरकार कर रही है। बिहार में जाति सर्वे के बाद आरक्षण का दायरा बढ़ाकर पैंसठ फीसदी किया गया। rjd से संविधान की नौवीं अनुसूची में शामिल करने की मांग कर रही है। इसको लेकर पूरे बिहार में एक दिवसीय धरना प्रदर्शन भी किया गया था। जो तेजस्वी का जो कहना है कि कुशवाहा-यादव भाई भाई, अब हम लोग आपस में नहीं लड़ेंगे, कहीं ना कहीं कुशवाहा वोट बैंक को साधने की कोशिश की जा रही है ताकि 2025 के विधानसभा में सीएम तेजस्वी यादव बन सके। विशेष आप लोग इस पे क्या राय विचार कमेंट है, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।